Dear students, uh, in this module we are going to see the how we conduct one way analysis of variance, जिसको हम One Way ANOVA भी कहते हैं। ANOVA is used to determine whether there are statistically significant difference between the means of three or more un, uh, independent unrelated groups. जैसे हमने इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट पढ़ा था, तो इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट में हमने देखा था कि हम हम अपने डिपेंडेंट वेरिएबल जो कि कंटिन्यूस लेवल पे हमने मेज़र किया होता है उसमें मीन डिफरेंस देखते हैं और हमारे पास इंडिपेंडेंट जो वेरिएबल है उसके दो ग्रुप्स होते हैं, यानी वो उसको हम दो ग्रुप्स में कैटेगराइज देख करते हैं और उसमें देखते हैं कि उन दो ग्रुप्स का जो एवरेज मीन है ऑन डिपेंडेंट वेरिएबल, क्या उसमें कोई स्टेटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस है कि नहीं है। तो ये जो One Way ANOVA है, it is actually the extension of the independent sample t test. इसमें हमारे पास जो हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है आ, वो आ, उसकी जो कैटेगरीज हैं वो दो से ज़्यादा हो सकती हैं, यानी वो तीन भी हो सकती हैं, चार भी हो सकती हैं। और इसके साथ साथ हमारे पास जो One Way ANOVA में इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसमें independent variable nominal in nature भी हो सकता है, ऑर्डिनल इन नेचर भी हो सकता है और उसको इंटरवल लेवल पे भी मेज़र किया और अगर हुआ हो तो वो भी हम इसमें ले सकते हैं। आ, तो इसको जो हम देखते हैं कि इसका जो हाइपोथेसिस होता है वो कैसे हम लिखते हैं। जैसे कि हमारा रिसर्च क्वेश्चन है, does the score of political participation differ on the basis of your education. तो इसका जो नल हाइपोथेसिस होगा वो कुछ यूँ होगा, there are no mean differences in political participation of the respondent on the basis of educational qualification. और इसका अल्टरनेट हाइपोथेसिस हम कुछ इस तरह लिखेंगे कि there are mean differences in political participation of the respondent on the basis of educational qualification. तो One Way ANOVA को एस पी एस एस में परफॉर्म करने का प्रोसीजर हम देख लेते हैं। आप एनालाइज में जाएंगे, एनालाइज में से कंपेयर मीन्स पे आएंगे, कंपेयर मीन्स में आप राइट क्लिक करेंगे और आपके पास लास्ट ऑप्शन यहाँ पे जो आ रही है वो One Way ANOVA की है। तो One Way ANOVA पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसमें आपने अपना जो डिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि कंटिन्यूअस होना चाहिए वो यहाँ पे ले आना है, और जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जिसको यहाँ पे फैक्टर कहा जा रहा है, इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट में यहाँ पे वेरिएबल को ग्रुपिंग वेरिएबल कहा गया था और यहाँ पे फैक्टर कहा जा रहा है क्योंकि इसके दो से ज़्यादा कैटेगरीज हो सकती हैं। तो आप जो है अपना जो डिपेंडेंट वेरिएबल है, जैसे कि हमने यहाँ पे ऑफलाइन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन लिया है और we are interested to see the effect of educational level on the political participation of the students और द यूथ।
इसके बाद आपने स्टेटिस्टिक्स में इसके जो है ऑप्शंस में जाएंगे तो वहाँ पे डिस्क्रिप्टिव ले लेने, होमोजेनिटी ऑफ वेरिएंस टेस्ट आप चेक कर लेंगे और कंटिन्यू करके इसको ओके करेंगे। जब आप ओके करेंगे तो आपके पास जो है ये डिस्क्रिप्टिव्स का टेबल आउटबॉक्स में आ जाएगा, आउटपुट व्यू में। तो सबसे पहले हमने ये देखना है कि जो हमारे पास होमोजेनिटी ऑफ वेरिएंस का जो जो टेस्ट है उसके लेवीन स्टेटिस्टिक्स के क्या आए हैं रिज़ल्ट्स। तो हम ये अज्यूम करते हैं कि वेरिएंस जो है जो है वो सेम है और नल हाइपोथेसिस के लिए इसमें, और अल्टरनेट हाइपोथेसिस हम ये बनाते हैं कि इसका वेरिएंस सेम नहीं है। तो हमारे पास ये लेवीन स्टेटिस्टिक का टेस्ट ये बता रहा है कि हमारा जो नल हाइपोथेसिस है वो एक्सेप्ट हो, हो गया है कि वेरिएंस हाँ जो है इनका तकरीबन सबका सेम है। आ, वो आपको इधर से स्टैंडर्ड डेविएशन से भी अंदाज़ा हो गया होगा कि सबकी स्टैंडर्ड डेविएशन तकरीबन 11 के आसपास ही आ रही है। इधर आपको डिस्क्रिप्टिव में अगर हम देखें तो आपको हर ग्रुप का जो है वो सैम्पल साइज़ भी नज़र आ रहा है, बैचलर्स, मास्टर्स और एम फिल। यानी इस डाटा सेट में बैचलर्स 923 हैं, मास्टर्स जिनकी एजुकेशन है वो 261 है, और एम फिल की जो एजुकेशन है जिनकी वो रिस्पोंडेंट 61 है। और इन अगर हम इनका यहाँ पे सिर्फ मीन कंपैरिजन ही करें तो हमें ये पता चलता है कि जो एम फिल स्टूडेंट्स हैं इनका जो स्कोर है ऑफलाइन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन का, they it is quite high as compare to this score of bachelors and masters. अब uh, इसमें हम देखें तो हमें जो वैल्यू है मीन की ninety five five point ninety five five percent confidence interval के साथ वो यहाँ पे मिलती है, जिसमें कि मैक्सिमम मीन लोअर उसकी बाउंड क्या हो सकता है और अपर बाउंड क्या हो सकता है। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने मेन टेस्ट पे, ANOVA पे, कि बिटवीन द ग्रुप्स जो है वेरिएंस में जो है फ़र्क है कि नहीं है, और विद इन द ग्रुप्स क्या वेरिएंस में फ़र्क है कि नहीं है। तो हमें ये नज़र आता है कि ये जो हमारा एफ़ वैल्यू है ये हमें ये बता रही है कि ये सिग्निफिकेंट है, यानी there is the mean difference और वो एग्जिस्ट करता है बिटवीन द ग्रुप्स. यानी हम ये कह सकते हैं कि जो there are mean differences in this course of online offline political participation on the basis of education of the students और यूथ। यानी हम ये लिख सकते हैं कि those who have MPhil education are more have scored more on the political participation than bachelors students और मास्टर स्टूडेंट्स। तो इसके One Way ANOVA के आगे सब टेस्ट भी होते हैं, जैसे पोस्ट, जिनको पोस्ट हॉक टेस्ट कहा जाता है, तो वो आप आगे जब एडवांस स्टैटिस्टिकल एनालिसिस पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे। और यहाँ पे आपके लिए अभी बेसिकली हमने आपको ANOVA जो है वो कंडक्ट करके दिखाया है कि इसको हम कैसे कंडक्ट करते हैं, कब कंडक्ट करते हैं और इसके रिज़ल्ट्स को हम कैसे इंटरप्रेट करते हैं।